इनी दिनों हमारे अम्मा की छोटे भाई जमशेद मामूद छुट्टियां मनाने आये। शिकार के शौकीन पक के शिकारी आते ही उन्होंने सीधा निशाना आपा को बनाया। हर काम के लिए बस आपा की पुकार और आपा है कि कान में रुई धूस कर बैठी रहती। कान बहरे हो गए क्या जा सुनकर आ अम्मा चिल लाती तो कोस्ती गालिया बक्ती आपा उनके कमरे में पहुच जाती। भला हांके के बाहर हिर्नी कूच सकती थी और आपा जमशेद मामूद की हवस का शिकार हो गई। बड़ी बड़ी शोख हांके इत्व नीचे चुक गए। इधर अम्मा आपा की बाचीत तै करने में लगी थी। मेरी छोटी सी बुद्धी में इतनी धेर सारी गड़मट बाते एक साथ बैठ नहीं पा रही थी। प्यार किसी से हवस की शिकार हुई किसी दूसरे की और अब शादी तीसरे से तै हो रही थी।